मैं कुछ स्क्रीनशॉट लेके आया हूं जिसमें मैं बस ये बताने की आपको कोशिश कर रहा हूं कि दोस्तों WifiStudy Live चैनल अभी जो एक हफ्ते पहले ही दोस्तों हम लोगों ने बनाया है, वाईफाई स्टडी को मैंने ज्वाइन किया है, एकदम नया चैनल जीरो से एकदम कॉन्सेप्ट से शुरू किया गया है। इसमें दोस्तों आठ घंटे की मैराथन हुई दोस्तों, 20, 21, 22, तीन दिन। एक दिन पहले की बात है, एग्जाम के एक दिन पहले तीसरा दिन आखिरी घंटा। दोस्तों जितने क्वेश्चंस मैंने बोला था कि भाई आखिरी वाला करके जाना, आखिरी दिन मेरे ऊपर माता सवार हो जाती है, तो आखिरी दिन जो है तीन से पांच वाला सेशन देख के जाना, इंश्योरेंस अवेयरनेस पढ़ाऊंगा, साठ नंबर वहां से मिलेंगे तुमको, साठ नंबर। दोस्तों वैसे तो इस चैनल पे मैंने तीस पैंतीस लेक्चर पढ़ाए थे, लेकिन वो आखिरी वो भी वो तो है ही, वहां से तो सारे क्वेश्चन आए ही हैं, लेकिन जो आखिरी दिन वाला है ये तो गजब ही हो गया। और जिन लोगों ने भी आखिरी दिन का लेक्चर लिया, जैसे दोस्तों यहाँ पे जो है एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिख रहा है कि लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट है और जो है जनरल इंश्योरेंस का पॉलिसी किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट है, यहाँ पे आपको दिख रहा है दोस्तों, ये जो है क्लियर दिख रहा है। और यही क्वेश्चन आ गया कि लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट है और जनरल इंश्योरेंस किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट है, ये बताइए। ट्रू फॉल्स में मैंने आपको कराया था, ये दोस्तों क्वेश्चन आ गया। मैंने कहा था कि माइनस मार्किंग नहीं है, आराम से संभल के बार बार पढ़ के, जब तक आप श्योर मत हो जाना कि इस क्वेश्चन का ये आंसर होगा तब तक पढ़ना, और जब पढ़ोगे एक दो बार तो उसका सही आंसर टिक कर लोगे। मैंने तुम्हें एकदम कॉन्सेप्ट घुसा दिया है, कॉन्सेप्ट को पढ़ा दिया। और देखो दोस्तों वहीं से क्वेश्चन आ गया। फिर दोस्तों कल का ही, यानी तेईस तारीख के एक दिन पहले बाईस तारीख का ही, वही शाम से तीन से पांच लेक्चर, वही eight hour marathon. Human life value, जब हम किसी का ये देखते हैं कि इस आदमी को कितने रुपए का इंश्योरेंस देना है, कितना सम एश्योर्ड इसको देना है, कितने का लाइफ कवर देना है इस व्यक्ति को, तो किस चीज की वैल्यू से देखते हैं, ह्यूमन लाइफ वैल्यू से। ह्यूमन लाइफ वैल्यू से क्वेश्चन आया, ह्यूमन लाइफ वैल्यू से क्वेश्चन आया। आलोक कुमार कह रहे हैं sir I love you sir, बस। तो ये सब जो आप लोग बता रहे हो ना, यही तो है आप लोग का प्यार। ह्यूमन लाइफ वैल्यू दोस्तों, ह्यूमन लाइफ वैल्यू से क्वेश्चन आया। और दोस्तों हम लोगों ने एकदम एक दिन पहले पढ़ा था ह्यूमन लाइफ वैल्यू किस महापुरुष ने सिद्धांत दिया है, यह भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, यह भी क्वेश्चन आया। सोलोमन एस ह्यूबनर, यह भी क्वेश्चन आया। ह्यूमन लाइफ वैल्यू यानी कि जब हम ये इसकी आकलन करते हैं कि इस व्यक्ति को कितने का इंश्योरेंस देना है, तो ह्यूमन लाइफ वैल्यू में किस किस क्राइटेरिया का ध्यान रखते हैं, ये पूरा क्राइटेरिया दोस्तों मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। सात चीजों का ध्यान रखते हैं दोस्तों जब हम एच एल वी को यानी ह्यूमन लाइफ वैल्यू को दोस्तों जो है एसेस करते हैं। इससे क्वेश्चन आया था कि कौन सा क्राइटेरिया नहीं है।
आलोक करें सर बहुत बढ़िया गया exam sir, thank you sir. वो तो मुझे पता है कि तुम लोग का एग्जाम बहुत बढ़िया गया। लाइक करके शेयर करके अब इस चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करवाओ, ज्यादा से ज्यादा सब्सक्रिप्शन बढ़वाइए इस चैनल का, ताकि दोस्तों जो है और भी जरूरतमंदों तक पहुंच सके। जैसे मैं, आप मेरे लिए जरूरतमंद थे, आपको दोस्तों जो है जैसे कि मैंने आपकी मदद करी, वैसे आप भी तीन लोग की मदद कीजिए, ऐसे ही चलेगा, है ना। हम लोग भी सलमान खान की मूवी देखे हैं। तो दोस्तों जैसे मैंने आपसे एक रुपए नहीं लिए और फ्री में पढ़ाया दोस्तों पूरे तीन महीने, और दोस्तों जो है अपने चैनल पे जीए बाई Piyush Sir पे, और दोस्तों आपकी मदद करी, वैसे ही आप जो है मेरी मदद करें, इस चैनल को वायरल करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप, हर जगह भाई, कि उनको भी सही जगह पहुंच जाए, वो भी सही जगह पहुंच जाए और दोस्तों सही चीज़ पढ़े। पूरी Banking पढ़ा रखी है, पूरी इकोनॉमी पढ़ा रखी है इस चैनल पे, स्टैटिक जीके सब कुछ पढ़ा रखा है, हर चीज का दोस्तों वन स्टॉप सेंटर है। ये देखिए अंतिम प्रहार MARATHON पूरी टीम को लॉन्च करके आठ आठ घंटे पढ़वाया हूं आखिरी तीन दिन दोस्तों, जिसमें कि मैं सुबह नौ बजे पढ़ाता था, फिर शाम को तीन बजे फिर आ जाता था इसी MARATHON क्लास में। दोस्तों यहां पे देखिए मैंने इंश्योरेंस क्या है ये क्वेश्चन आप लोग को आया था, जो मैं लिख के लाता हूं वो तो आता है, जो मैं एक्स्ट्रा मुंह से बताता हूं वो डेफिनेटली आता है। ये देखिए मैंने एक्स्ट्रा में लिखा हुआ था, insurance is the sharing the risk of loss, insurance is the sharing the risk of loss. ये देखिए, और रिस्क ऑफ कैसा लॉस, इमोशनल लॉस नहीं, फाइनेंशियल लॉस। क्या है इंश्योरेंस, शेयरिंग द रिस्क. ये सेम क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया। शेयरिंग द रिस्क पे आपको टिक करना था, शेयरिंग द रिस्क पे आपको टिक करना था। देख लीजिए, रिस्क को शेयर करना ही दोस्तों इंश्योरेंस है। हम अपने रिस्क को बांट ले रहे हैं, जितने बड़ा ग्रुप होगा उतना कम प्रीमियम आएगा। उसके बाद दोस्तों यहां पे ये क्वेश्चन देखिए, देखिए सब एक ही सेशन से है, सेशन देख लीजिए, प्रूफ के साथ लाया हूं, स्क्रीनशॉट के साथ। इंश्योरेंस किसका होना चाहिए, इंश्योरेंस किसका होना चाहिए, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था कि नहीं आया था? सोल ब्रेड विनर का, यानी कि ब्रेड अर्नर का, जो पैसा कमाता है उस परिवार में उसका इंश्योरेंस होना चाहिए मेरे भाई, और किसी का नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन आया। इंश्योरेबल इंटरेस्ट में भी पूछ से भी क्वेश्चन आया था। सातों प्रिंसिपल जो इंश्योरेंस के थे वहां से कम से कम 10 से 20 क्वेश्चन आए होंगे, और सातों प्रिंसिपल को मैंने तुम लोग को कम से कम 10 से 20 बार पढ़ाया है। सातों प्रिंसिपल को मैंने लगभग जो है दोस्तों हर दूसरे दिन रिवाइज कराया है तुम लोगों को, और सातों इंश्योरेंस के जो है दोस्तों प्रिंसिपल से आया। इंडेमनिटी से आया दोस्तों, एक्सक्लूजन से आया, इंडोमेंट इंश्योरेंस क्या होता है, डिडक्टिबल क्या होता है, इंश्योरेबल इंटरेस्ट क्या होता है, जिसका इंश्योरेबल इंटरेस्ट होगा वही इंश्योरेंस करा सकता है।
मैंने इसको बहुत सारे एग्जाम्पल से बताया कि तुम पड़ोसी का इंश्योरेंस नहीं कर सकते, अपने दोस्त का इंश्योरेंस नहीं करा सकते, अपनी गाड़ी का करा सकते हो, अपने बीवी बच्चों करा सकते हो, अपने पेरेंट्स का करा सकते हो, है कि नहीं? इंश्योरेबल इंटरेस्ट होना चाहिए। देखो इंश्योरेंस और एश्योरेंस में अंतर मैंने बताया था। एश्योरेंस में होना ही होना है घटना, लेकिन जो है वो कब होगा ये नहीं पता, ये लाइफ इंश्योरेंस में चलता है। और इंश्योरेंस में है कि घटना हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है, ये जनरल इंश्योरेंस में चलता है, यानी कि पता नहीं क्या होगा, गाड़ी का हो सकता है एक्सीडेंट हो सकता है, कभी हो ही ना। तो दोस्तों ये सारी चीजें जो मैंने पढ़ाई थी वो तुम लोग को आ गया। इसमें से पूछा था कौन सी निम्नलिखित में से सरकारी इंश्योरेंस कंपनी है, लो सारी सरकारी इंश्योरेंस कंपनियों के लिए मैंने बताया था, सारी इंश्योरेंस कंपनियां कल ही बताई थी ना, एक ही दिन पहले। सर दो क्वेश्चन तो ऐसे थे जैसे आपने सेट किया था और ऑप्शन भी वही था सर, उसी ऑप्शन के अनुसार जैसे आपने सेट किया था। लव you sir, यानी क्वेश्चन भी फंस गया, पेपर आउट हो गया। आलोक कुमार बता रहे हैं कि पेपर ही आउट हो गया सर, जो क्वेश्चन आपने सेट किया था जैसे सेट किया था सेम फ्रेमिंग पे आ गया, क्योंकि मैंने जो क्वेश्चंस उठाए थे वो मैंने LIC के आईसी के दोस्तों वो बुक से उठाए थे, तो मुझे पता था कि वही क्वेश्चन उसी हिसाब से वो उठाएगा। यानी अगर आपने आईसी 33 और आईसी 38 पढ़े होंगे तो वहां से ही क्वेश्चन उठाए थे मैंने, तो वही क्वेश्चन उसने पूरा पूछ लिया। आप आईसी 33 और आईसी 38 पढ़ के ही तो एजेंट का फॉर्म भरते हो, एग्जाम देते हो, आप पास करते हो, तब तो आप एजेंट बनते हो। दोस्तों ये देखिए मैंने बोला था कि ये देखो 23 प्लस 2 लाइफ इंश्योरेंस, 27 जनरल इंश्योरेंस, एक्को को लाइसेंस मिला है, एक्को को पूछ लिया इनमें से कौन स्टॉक ब्रोकिंग कंपनी नहीं है, और एक्को उसमें डाल दिया, तो एक्को लाइफ इंश्योरेंस कंपनी थी, बात खत्म। इसके बाद दोस्तों मैंने कहा इंश्योरेंस में और भी बहुत सारे प्लेयर होते हैं, उन टर्म्स को जानो, उनके शॉर्ट फॉर्म को जानो। यहां पे ये देखिए मैं किसको अंडरलाइन कर रहा हूं, थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर को। देखिए वही एग्जाम के एक दिन पहले शाम को 3 से 5 वाला लेक्चर है। थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर टीपीए, दोस्तों मैंने इसको कराया था। देखिए टीपीए थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर पूछा था, टीपीए का फुल फॉर्म। एफपीआर मैंने कहा था पॉलिसी बॉन्ड से ज्यादा जरूरी होता है फर्स्ट प्रीमियम रिसिप्ट। एफपीआर कि एफपीआर बताता है कि आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो जिंदा है और जो है कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है सही से। दोस्तों फर्स्ट प्रीमियम एफपीआर का फुल फॉर्म पूछा। तो दोस्तों बहुत सारे जो है कि फुल फॉर्म पूछे थे, कौन कौन सा फुल फॉर्म पूछा था आप लोग भी बताइए, आप लोग भी दोस्तों यहां पे बताइए। ह्यूमन लाइफ वैल्यू के क्राइटेरिया ये तो हम लोग ने कर ही लिया। म्यूचुअल फंड को कौन रेगुलेट करता है दोस्तों, ये तो LIC AO में पूछा था, LIC AO में पूछा था दोस्तों।